केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा बजट दो हज़ार चौबीस पेश करने के बाद कानपुर की जनमानस में इसका मिला-जुला असर देखने को मिला है। ऐसे में क्या कुछ कहना है मिडिल क्लास परिवार का, देखिए कानपुर से संवाददाता अनुराग श्रीवास्तव की ये रिपोर्ट।
आज निर्मला सीतारमण ने अपना बजट पेश किया। बजट को लेकर जो लोगों की एक राय है, ये बजट कैसा था, एक एवरेज बजट था कि ये बजट जो था बहुत अच्छा बजट था या बजट में कुछ खामियां थी, इस पर बात करने के लिए आज हम एक सोसाइटी में आए, कुछ फीमेल्स हमारे बीच में यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। मैम, आज बजट पेश हुआ है, एक फीमेल होने के नाते बजट को कैसे देखती हैं?
सबसे पहले केंद्रीय वित्त मंत्री सीतारमन जी को बहुत बहुत आभार। छठवीं बार वो हमारे देश का बजट ला रही हैं और ई बजट प्रस्तुत किया गया है इस बार, जो कि पर्यावरण को ध्यान रखते हुए फिर से महिलाओं के लिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में व व्यापार के क्षेत्र में बजट बहुत अच्छा है। अगर स्वास्थ्य के क्षेत्र में देखें तो सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन जो नौ से चौदह साल के बच्चों को लगती है, तो बच्चों के लिए एक तो जागरूकता फैलेगी लोगों के बीच में सर्वाइकल कैंसर को लेकर के, दूसरा वो वैक्सीन इजीली अवेलेबल होगी जो कि एक तबका उस वैक्सीन को नहीं ले पाता था। दूसरा, लखपति बहन की जो स्कीम है वो दो करोड़ से तीन करोड़ का उसका बढ़ा के बजट कर दिया गया है, तो ये भी बहुत अच्छा है व्यापार के क्षेत्र में। बाकी किचन के अंदर अगर हम बोले तो कोई बहुत बड़ी राहत नहीं है, इनकम टैक्स का स्लैब भी वैसा ही सात लाख तक का ही है, तो कुछ यही विचार थे हमारे।
तो कुछ बजट को क्या कितनी रेटिंग देंगी आप, टेन ऑफ?
टेन में सिक्स रेटिंग देंगे बजट।
ओके, कुछ लोग और भी हमारे साथ हैं। मैम, आपके नज़रिए से, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इस बजट को किस तरह देखते
जैसा कि हमारी वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ने बजट रखा, अच्छा है, लेकिन ये और थोड़ा अच्छा हो सकता था। अच्छा इसलिए बोलेंगे, जैसे उन्होंने एक योजना बनाई, लखपति दीदी योजना है, इससे हम महिलाओं को बहुत फ़ायदा मिला है। उनका टारगेट दो करोड़ का था, तो एक करोड़ महिलाओं ने पूरा इसका फ़ायदा उठा के अपना स्वरोजगार बनाया है। आगे उसको तीन करोड़ करा दी कर दिया गया है, जिससे कि हम महिलाओं में और जागरूकता फैलेगी, उस चीज़ को हमें घर बैठे और अपना व्यवसाय बना सकते हैं, इंडिपेंडेंट बन सकते हैं। निगेटिव इसलिए मैं थोड़ा सा इसलिए बोलूँगी कमी कि जैसे हम भाई घरेलू लेडीज हैं हम लोग, तो जैसे सिलेंडर है उसके रेट्स डाउन नहीं हुए हैं, जो किचन से रिलेटेड चीज़ें हैं उनके रेट्स में कोई सुधार नहीं हुआ। हालांकि होता तो हम लोग को खुशी होती उस चीज़ का थोड़ा। अब जैसे आप आएंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में, से बोला गया इलेक्ट्रिक कार्स, उनको बढ़ावा देना, हाँ बिल्कुल देना चाहिए, इससे हमारे देश का पॉल्यूशन कम होगा। दूसरी चीज़, जो हम पेट्रोल डीजल आयात करते हैं, अस्सी परसेंट I think करते होंगे, तो उसका जो पैसा बचेगा वो जिससे कि हम आप हमारे देश के कल्याण में लग सकता है और इस टाइप की योजनाएं बन सकती हैं महिलाओं को लेकर, इसका हमको पूरा फ़ायदा मिले।
हैं? तो कुल मिलाकर आपके हिसाब से बजट कैसा,
आ, मैं टेन में से सेवन रेटिंग दूंगी, मुझे ठीक लगा, लेकिन और बेटर भी हो सकता था।
आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इस बजट को आप कैसे देखते हो?
देखिए, मैं मिडिल क्लास लेडी हूँ, तो मैं तो बजट में यही देखूँगी कि मिडिल क्लास को क्या मिल रहा है। कभी भी मिडिल क्लास को बजट में कुछ नहीं दिया गया है और इस बार भी ऐसा कुछ नया नहीं है कि मिडिल क्लास के लिए भी बहुत कुछ बोला गया है, ऐसा कुछ नहीं। मिडिल क्लास लोकली कहाँ जाता है, किचन से स्टार्ट होता है, उसकी सारी दुनिया उसी किचन में होती है। आपने किचन में तो कुछ कहीं पे रिलैक्स दिया ही नहीं है, तो मिडिल क्लास के लिए तो बजट जहाँ जैसा था वैसा ही है। ये
आप क्या मानते हैं इसमें और क्या कुछ हो सकता था जो एक आपके पॉइंट ऑफ व्यू से और बेहतर होता है?
क्या हो सकता था, गैस के दाम ही कम कर देते। मिडिल क्लास के पास क्या है, गैस के सिलेंडर के ही पैसे कम हो जाएंगे, उसी में वो उस पैसे को कहीं भी यूज़ कर सकते थे। आप देखिए, सब्जी है या फल है, किसी भी तरह का है, तो कुछ भी मतलब मिडिल क्लास को हर चीज़ अपना एक बैलेंस बजट में लेके चलना पड़ता है। तो उसकी देख में उन्होंने ऐसा, देखिए महिलाओं को उन्होंने ध्यान में रखा है, लेकिन ऐसा नहीं, मिडिल क्लास को भी तो एक बार देखना चाहिए था ना बजट में।
बिल्कुल। सो ये इनकी राय थी। हमारे बीच में कुछ और महिलाएं, इनसे भी बात करने का प्रयास करेंगे। मैम, आपके हिसाब से, एक सीनियर सिटीजन के हिसाब से, कहाँ पर बजट को आप ये देख रहे हैं?
मेरे हिसाब से वित्त मंत्री जी ने काफ़ी इसका मतलब सब तरफ ध्यान रख के किया है, जैसे चिकित्सा के क्षेत्र में और नए उद्योग लगाने के क्षेत्र में युवा पीढ़ी के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ करने की कोशिश करी है। और कुछ ऐसा भी पढ़ने में आया है कि सीनियर सिटीज़न को यात्रा के दौरान टिकट में जो है वो कुछ कंसेशन मिलेगा, तो वो हम लोगों के लिए अच्छा है। हाँ, जहाँ तक किचन की बात करी जाए, वो वैसे का वैसे ही है, उसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं आया है। तो शायद बहुत ज़्यादा हमारे आम आदमी के ऊपर बहुत ज़्यादा असर उसका नहीं आएगा।
सो, एक और फीमेल हमारे साथ। मैम, आप किस तरह से इस बजट को देखते हैं?
नमस्कार, मैं मोनिका स्वरूप नगर निवासी हूँ। अगर बजट को लेके देखा जाए तो I am okay with the decision decision. Actually मैं बजट का, जैसे मैम ने अभी बोला था कि टिकट्स को लेकर जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, इसमें बजट का इम्पैक्ट पहले भी बहुत अच्छा था और आज भी बहुत अच्छा है। हाँ, बट जो हमारे घर में मेड्स जो काम करती हैं, मैं उनको लेकर बोलना चाहूँगी। हमारी मेड्स को भी एक बहुत सी यंगस्ट, जो यंग मेड्स होती हैं, वो आज की डेट में उनमें बहुत कैलिबर है काम करने का, वो प्रोफेशनली अपना बहुत कुछ करना भी चाहती हैं, बट वो इस बजट से लेके उनके अंदर जो एक कॉन्फिडेंस आया है, ये मुझे बहुत, I am very much happy, मुझे बहुत अच्छा लगा है और मैं बहुत खुश हूँ इस बजट से। और हाँ, जो किचन अलायंसेस के जो अकॉर्डिंग बात की जाती है, ये बिल्कुल फैक्ट है कि हम एक चाइना प्रोडक्ट जो हमारा इतना ज़्यादा हावी हो रहा है हमारे इंडियंस के किचन पे, तो ये नहीं होना चाहिए। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए तो हमारे किचन में भी इसका इम्पैक्ट आना चाहिए। हमारी जो लेडीज़ हैं, मध्यम वर्गीय लेडीज़ हैं या फिर हमसे जो अपर मिडिल क्लास है, उन पे भी इस चीज़ को, मतलब इस चीज़ को लेकर हमें काफ़ी इस पे भी ध्यान रखना चाहिए।
तो कितना टेन ऑफ कितना देंगे बजट को रेटिंग आपके हिसाब से?
In my point of view तो अगर मैं मिडिल क्लास को लेकर चलूँ तो मैं शायद फाइव परसेंट ही दे सकती हूँ, बट हाँ, जो लोअर क्लास जो पर्सन है उनके लिए तो मैं नाइन परसेंट तो दूंगी दूंगी।
ओके, सो ये देख सकते हैं कि हमारे बीच में सोसाइटी की जितनी भी फीमेल्स थी उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, ये आप सभी लोगों ने यहाँ पर देखा। बहुत से जो यहाँ पर लोग हैं उनको कहीं ना कहीं कुछ किचन्स के लिए जो एक कमी कह सकते हैं कि कुछ सामान सस्ता होता है या किसी तरह से राहत मिलती, किसी का पॉइंट ऑफ व्यू है जो वो इस बजट को एवरेज बता रहे हैं। तो ओवरऑल जो हमने आज यहाँ पर बात करी यहाँ के रहने वालों से, तो उनके हिसाब से ये जो सरकार का बजट है वो एक एवरेज बजट है और कई लोगों को ये बजट पसंद भी आ रहा है। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट रवि शर्मा के साथ सहारा समय के लिए अनुराग श्रीवास्तव।
ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें सहारा समय का डिजिटल प्लेटफॉर्म।